मेरा मानना है सरकार को इस पर बहुत तगड़े से कार्रवाई करनी चाहिए। और अगली बार अगर ये कोई सिख रेफरेंडम या सिख्स फॉर जस्टिस टाइप की रैली रखते हैं, तो आपको बता दूं न्यू फाउंडलैंड है मेरा ख्याल एक जगह कनाडा में, जो कि भी चाहते थे आ, कि शिफ्ट आ, हम लोग ससीड कर जाएं कनाडा से, तो उनके लिए भी हमें एक प्लेटफॉर्म देना चाहिए इंडिया में। नेक्स्ट टाइम अगर कनाडा करे कि यहां पर भी एक रेफरेंडम हो न्यू फाउंडलैंड के लिए, तब उनको दिमाग में ठीक आएगा टिट फॉर टैट अप्रोच से कि भाई कैसा लगता है जब एक दूसरा मुल्क एक प्लेटफॉर्म देता है आपके खिलाफ एक सेसेशन के मूवमेंट को। ये जब तक इनको टिट फॉर टैट नहीं होगा। अभी मैंने देखा कि जो यहां पर ब्रिटिश एम्बेसी है इंडिया में, वहां से बैरिकेडिंग हटा दी गई। मेरे हिसाब से बहुत ही अच्छा मूव है। आप बिल्कुल भी हमारे को अब एक हल्के में नहीं ले सकते। हम फिफ्थ लार्जेस्ट इकोनॉमी है, every seventh person is an Indian, and इस तरह से आप अगर हमारे हाई कमीशन को इल्ट्रीट करेंगे या रेफरेंडम्स को एक प्लेटफॉर्म देंगे अपनी कंट्री पे, तो अब आपको एक तगड़ा जवाब मिलेगा इंडिया से। एंड इंडिया को ये बात क्लियर कर देनी चाहिए। I was very glad Prime Minister Modi when he was with the Australian counterpart, he said कि वहां पे जो टेम्पल्स पे हमला हो रहा है, और ओपनली गई उन्होंने बात, वो एक अच्छी चीज नहीं है। तो इस पे मैसेज बड़ा स्ट्रांग जाना चाहिए और वो तभी जाएगा when it hurts them. Her country में अंबर कुछ फॉल्ट लाइंस हैं, हर कंट्री में है, उनको एक्सप्लॉइट अगर हम नहीं करेंगे, जैसे चाइना में शिनजियांग में है फॉल्ट लाइंस जो हो रहा है वहां पर यूगर मुस्लिम्स के साथ, जब तक हम उनको रेज नहीं करेंगे इनको बुद्धि नहीं आएगी कि दूसरे कंट्री के साथ बदसलूकी करना बंद ना करें।
ब्रिटिश जो ऑनवॉय है इंडिया में, ठीक है, एक पब्लिक टॉयलेट उसके घर के आगे बना दी है। क्या कैसी कैसी चीजें होती हैं। A public toilet has been considered necessary in the vicinity of UK High Commissioner's residence in downtown Delhi, but the UK government has resisted this on security grounds. अच्छा, बेसिकली क्या है कि दिल्ली में जहां पे यूके का हाई कमिश्नर रहता है, उसके घर के बिल्कुल सामने एक पब्लिक टॉयलेट बनाने की पेशकश करी गई है कि लोगों को यह बोला गया कि भाई अगर किसी को बाथरूम जाना है, लघु शंका या दीर्घ शंका निवारण हेतु किसी को अगर जाना है तो दिल्ली में सबसे अच्छी जगह है यूके हाई कमिश्नर के घर के सामने। अच्छा, इससे क्या हुआ है कि जो यूके की गवर्नमेंट है वो परेशान हो गई, कह रहा है साहब सिक्योरिटी, सिक्योरिटी का मामला हो जाएगा, यहां पे तो कोई भी उसको अटैक कर सकता है, घर के सामने भीड़ लगी रहेगी, घर के सामने भीड़ लगी रहेगी, आप पब्लिक टॉयलेट कैसे बना सकते हो उसके घर के सामने? अच्छा बेटा, हमारे हाई कमीशन पे तुम इन पागल भेड़िए खालिस्तानियों से अटैक करवाओ, ठीक है, और जो तुम्हारा वो क्या नाम है साजिद जावेद या जो भी उसका नाम है, जो लंदन का जो तुम्हारा मेयर है, वो अटैक करवाए, वो ठीक है, और अगर इंडियंस को कहीं जाना हो तो वो तुम्हारी सिक्योरिटी पे खतरा है, नहीं बेटा जाएंगे तो वहीं तुम्हारे घर के पास, तुम्हें बहुत चुल है, अब जाएंगे बेटा तुम्हारे घर के पास जाएंगे और वहीं पे करके आएंगे। मैं तो कह रहा हूं बहुत बढ़िया कदम जिसने भी लिया है, बहुत बढ़िया बनाओ। मैं तो कह रहा हूं टॉयलेट का मॉल टाइप का बनाओ इसके घर के सामने।
सर ज़ैद हामिद साहब तो दिल्ली में भी झंडा लगाने वाले हैं, वो तो ग़ज़वा हिंद भी करने वाले हैं, अब उनका क्या इंसान भरोसा करे? वो तो चाहते हैं हर तरफ लड़ाई झगड़ा है।
जी, उनका वजाहत एस खान ने बड़ा,
जी।
उनका एक इंटरव्यू किया था वजाहत एस खान ने, तो उसमें उन्होंने ये पूछा था उनसे कि फर्ज करें यार अब दिल्ली में आपने कब्जा कर लिया और आज संडे है, कल मंडे है और कल दफ्तर खुलेंगे, तो मैं एक हिंदू हूँ, आपसे ज्यादा पढ़ा लिखा हूँ, ज्यादा एडवांस्ड हूँ, मेरे लिए क्या हुक्म है, क्या करेंगे आप मेरे साथ?
हम्म।
तो फिर वो आए बाएं शाएं कर रहे थे। तो मैंने भी कोशिश की थी, ज़ैद हामिद साहब को मैंने अप्रोच किया कि मैं आपका इंटरव्यू करना चाहता हूँ, तो उन्होंने फौरन इनकार कर दिया। फिर मैंने कहा सर इस तरह ना करें, मेरा दिल ना तोड़ें, मुझे बड़ा शौक है आपसे बात करने का, आपसे सीखने का। फिर कहते हैं अच्छा मुझे कोई अपना इंटरव्यू भेजो, वो मैंने भेजा तो फिर उन्होंने पक्का जवाब दे दिया।
हम्म। सर मेरे साथ भी ऐसा हुआ था, मैंने भी उनको बुलाया था और मैं उनको चाह रही थी मेजर गौरव आर्या के साथ बिठाना। मैं कहा इन दोनों को लड़ा दूंगी, मैं बीच बीच में बैठ के पॉपकॉर्न खाऊंगी।
ठीक,
लेकिन हुआ ये कि वो जाहिर है मेजर साहब का नाम सुन के वो नौ दो ग्यारह हो गए, उसके बाद से मुझे कभी दिखाई नहीं दिए।
अच्छा,
तो उन्होंने फिर
नहीं तो ये तो बड़ा अच्छा मौका था उनके पास एक हिंदू को शिकस्त देने का।
हाँ। लेकिन वो मेजर साहब को भी अच्छे से जानते होंगे तो इसलिए उनको पता होगा कि अगला जो है वो उनको क्या जवाब देगा, तो इस वजह से शायद वो माने नहीं। मैंने काफी कोशिश की उनको, लेकिन ये कि नहीं, वो बिल्कुल तैयार नहीं हुए। तो खैर
मेजर साहब had no objection to it.
नहीं, मेजर साहब से मेरी बात हुई थी, उन्होंने कहा ले आओ, मैंने कहा ठीक है।
अच्छा, that's good, that is very good.
<laughs> लेकिन लेकिन ये कि जाहिर है मेजर गौरव तो नहीं डर रहे थे ना, डर तो ये रहे थे, वरना ये फेस करते ना आकर।
हाँ, हम्म, या
अगर कोई डरेगा नहीं दूसरे से तो वो सामने आके सवालों के जवाब देने थे, लेकिन खैर वो नहीं आए और उन्होंने साफ इनकार कर दिया।
हम्म,
तो ये तो खैर उनका एक रहा है हमेशा से कि वो इसी किस्म की बात करते हैं और वो मतलब ये भी कहते हैं कि हम दिल्ली चले जाएंगे और दिल्ली की बातें करते रहते हैं ग़ज़वा हिंद की, जबकि इस वक्त पाकिस्तान को जरूरत है। सर आप समझते हैं इस वक्त पाकिस्तान को, भारत हो चाहे अफगानिस्तान हो, दोनों बॉर्डर पे अमन चाहिए?
बिल्कुल, there is no question about that.
हम्म।
कि अमन जैसी क्या चीज है, हमें ईरान से, ईरान के साथ भी अमन चाहिए, अफगानिस्तान के साथ भी अमन चाहिए, हमें बांग्लादेश के साथ भी इंप्रूव करने चाहिए अपने रिलेशंस, और इंडिया के साथ ऑफ कोर्स, why not.